ओके अलो फ्रेंड कैसे हो आप सब में विशी और आप देख रहें बहूंटू इन्वेस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में मंदे का निप्टिया और वियंक निप्टी का ऑप्शन चेन एनालेसिस करेंगे बाद में टेकनिकल एनालेसिस करेंगे उससे सपोर्ट जरू दबा दिजिए जिसको आपको हमारी नोटेविशन सबसे पहले मिल जाए और हम क्या कि इंडिकेटर पे सीरीज बना रहें बाद में उसमें स्ट्रेटेजी एड करने वाले और अच्छा रिस्पोंस मिला तो हम उसमें प्राइज एक्षन भी एड करने वाले तो अगर नेप्टी यह हो बारा अजार पचास से लेके बारा अजार सो के बीच में कहीं क्लोज हुआ तो हम कोल साट देख रहें तो कोल साट सबसे ज्यादा वाई बिल्डप मेरे को बारा अजार सो पे दिख रहा है तो यह मेरे रेजिस्टन्स की तरह वर्द करेगा और मैं देख आज़े हो तो वहाँ ही मेरे को सबसे ज्यादा चेंजी इन backwards दिख रहा है तो यह मेरा क्या है कि सबसे ज्यादा अच्छा रजिस्टन्स रहें कामेरे को अब देख लीटे Erf to putlight में देख रहा हूं तो सबसे ज्यादा holiday build-up मेरे को 12.0 को be cake तो बारा सो के रजिस्टन्स के अब हम देख लेते हैं मंडे मार्केट कौन सा मूद दे सकता है तो निप्टी में हम देख रहे हैं अगर हमें को अलग पोजिशन बिल्ड अप हुई दिखे तो हमें सब बोल सकते हैं कि निप्टी जाएगा आप लेकिन कोई सी लॉंग पोजिशन बिल् तो आगे की प्रैस पर सोट करने काड़ाने के मार्केड जानेख़ दिख रहे तो इस ऑगे की प्रैस पे सोट पोजिचेशं तुछ तो मैं एसा बोल सकता के market के up जाने के chances हैं तो इन्व चार पॉइट देखिए एक पोइट कुछ नहीं मिला। लटन टी मंडे Certainly. मुवमेंट दे सकता है। एस सकता है। तो यह गया निप्टी का options chain अब हम ch bitches अब हम हम आ चुक्य बैंक निप्टी के option chain analysis data के उपर, जो हमारा बैंक निप्टी है, वो 31,900 से लेकि 32,000 के बीच में कहीं close हुआ है, तो call side से resistance पाइंड करेंगे, put side से support पाइंड करेंगे, तो call side देख रहा हूँ, तो सबसे ज्यादा UI build-up मेरे को 32,500 पे दिख रहा है, तो ये मेरे resistance की तरह work कर सक सकता है, तो ये हो गए support in resistance, अब हम देखते है, बैंक निप्टी कोन सा mood देख सकता है, Monday, तो अगर मेरे को call side long position build-up हुई दिखे, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि market जाएगा अब, लेकिन call side एसी कोई long position build-up हुई नहीं दिख रहे हैं, बाद में put side आ जाते हैं, अगर put side हमे long position build-up हुई दिखे, तो हम ऐसा बोल सकते हैं, market जाएगा down, तो put side मेरे को long position build-up हुई दिख रहे हैं, तो मतलब market down जाने के chances हैं, बाद में हम cold side आ जाते हैं, cold side मेरे को short position build-up हुई दिखे, तो हम ऐसा बोल सकते हैं, market जाएगा down, तो आप देख लिजे, cold side मेरे को short position build-up तो आप देख रहे हो तो मेरे को put side भी short position build up हुई दिख रहे हैं तो इसके up जाने के chances भी है हमने 4 point देखे एक point कुछ नहीं मिला 2 point down के मिले एक point upside का मिला इन simple bank nifty Monday downside movement देशकता है तो यह हुग गए nifty and bank nifty के option chain analysis अब हम देखते हैं nifty and bank nifty के technical analysis and support resistance find करते हैं अब हम आ चुके nifty के chart के उपर तो पहले कल का क्या हुआ वो देख लेते बाद में हम Monday का सूचेंगे तो कल क्या हुआ कल market open हुआ रेड में बाद में एक आपको downside देखने को मिली बाद में इस level से थोड़ा upside देखने को लिए फिर से downside और फिर से वही level पे upside देखने को मिली है इन सिंपल आपको क्या है कि nifty में कल एक downtrend देखने को मिला है अब हम Monday की बात करें तो Monday अगर market open होता है red में तो क्या करेंगे हम सोट के लिए जाएंगे तो हमारे जो पहला support होगा वो 120-20 होगा अगर यह हमें 120-2020 के level से कोई ऐसी reversal pattern दिखा के upside जाने का mood देता है तब हम इसमें buy में आ सकते हैं अगर यह इसको break करके नीचे चला गया बाद में अमारा जो support होगा वो यह rising support line होगी अगर यह rising support line के पही आसपास कोई अच्छा upside moment देने की कोशिस करता है तब हम इसमें भी इधर से buy side आ सकते हैं लेकिन यह थोड़ा दूर है तो आपको देखना पड़ेगा क्या होता है Monday तो यह हो गई buying opportunity अब हम selling कप करेंगे मान लेते के Monday market open होने के बाद थोड़ा upside moment दिखाता है और जो यह 1200 का level है वहाँ से यह resistance लेकर नीचे आने के कुछ signal देता है तब हम वहाँ से sort में आएंगे बाद में एक over selling open unity मिलती है अगर हमें मान लेते कि एक market open होके थोड़ा नीचे गया यह जो 12020 का level है थोड़ा उससे upside आके उसको break करके नीचे चला गया फिर भी हम sort में जा सकते हैं तो यह था हमारी वर से nifty का support and resistance in simple जो 1200 का level है वो मेरे लिए resistance की तरह वर करेगा जो 12020 का level है वो मेरे लिए support की तरह वर करेगा अगर यह मेरे को यह rising support line के आज पास भी मिल जाता है और strong reversal upside का दिखाता है तब भी मैं इधर से bike कर सकता हूँ तो यह हो गया निप्टी का technical analysis अब हम bank nifty का technical analysis देखते हैं अब हम आ चुके हैं bank nifty के chart के उपर पहले हम कल का performance देखते हैं बाद में हम Monday क्या होगा वो देखते हैं तो कल market क्या हुआ नॉर्मल बात है कि एक raid में था तो raid में open हुआ बाद में नीचे गया बाद में देखो इस level के आसपास से थोड़ा उपर गया बाद में नीचे गया फिर से इस level के आपको एक upside डेक्टे को मिले तब हम देखते हैं Monday क्या हो सकता है तो साइद Monday यह market क्या है कि raid में open हो अगर यह raid में open होके थोड़ा downside दिखाने के बाद इस level के आसपास से मेरे को strong buying वाला opportunity मिले तब मैं इसमें buy में आ सकता हूँ जो level है वो 31,770 है बाद में अग मैं sale में कब आऊंगा अगर यह मेरे resistance line के आसपास मिले तब मैं इसमें sale में आ सकता हूँ मान लेते हैं कि Monday market open होने के बाद थोड़ा आपको upside मिले अगर upside मिलता है तो यह जो level है मेरा 32,160 के आसपास मेरे को मिलता है तब मैं इसमें इदर से sell में आ सकता हूँ लेकिन उसके chance थोड़े कम दिख रहे है मेरे को बाद में हम दूसरी बात कर ले मान लेते हैं कि market open होने के बाद थोड़ा नीचे चला गया और जो यह rising support line है उसको break करके नीचे चला गया बाद में थोड़ा upside दिखाने के बाद इदर resistance लेके नीचे जाता है तब मैं इसमें sell में आ सकता हूँ यह हो गई third opportunity बाद में fourth वही है अगर यह इस level को break करके नीचे चला आता है बाद में थो नीचे जो हमारी main है वो है main support line मतलब rising support line अगर यह इसके नीचे जाता है यह main rising support line के आसपास से मेरे को buying opportunity देता है तब मैं इसमें buy आ सकता हूँ तो यह हो गई bank nifty में हमारे support resistance in simple मेरा resistance होगा 32,160 होगा जो मेरा पहला support होगा 31,770 यह इसको break कर देता है और इसमें resistance लेके इसमें sell में जा सकता हो तो यह होगे हमारी ओर से bank nifty में आपके लिए support and resistance अगर हमें कोई भी हमारे level पर opportunity मिलती है तब हम इसमें लेंगे या तो कोई continuous chart pattern मिले तब हम इसमें लेगे तो दोस्तों यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज आरो like, comment and subscribe कर देना आप like comment करोगे तभी तो हमें motivation मिलेगा और हम ऐसे वीडियो आगे ले कहेंगे तो प्लीज आरो like, comment, subscribe कर देना और हम क्या एक indicator पर सीरीज बना रहे बाद में उसमें strategy एड़ करने वाले और अच्छा response मिला तो price action भी एड़ करने वाले तो अगर आपको कुछ knowledge लेना है